नमस्कार दोस्तों, मैं नरेश आपका होस्ट एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने चैनल MISSION MARKETING में। और आज मैं बातचीत करूंगा कि हमारे जो कुछ दर्शक हैं, हमने पिछली वीडियो जो बनाई थी fumigation जो है फॉगिंग के बारे में, हॉस्पिटल में कैसे फॉगिंग होती है और fumigation कब होता है, कैसे होता है, तो बहुत सारे कमेंट्स उस पर आए हैं। आज हम उन कमेंट्स को ही रिजॉल्व करने के लिए ये छोटा सा वीडियो लेकर के आए हैं। तो अंत तक जो है देखते रहिए इस वीडियो को और आपके सवाल जवाबों के साथ हम शुरू करते हैं आज की नई वीडियो। आइए सीखते हैं कुछ नया।
आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, रेड बटन को प्रेस करके साथ में बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए और लाइक शेयर कर दीजिए, क्योंकि इस तरीके की बहुत सारी वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं।
दोस्तों, जैसा कि मैंने जो है आपको बताया इंट्रो से पहले कि हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं अपने कुछ दर्शकों के जो subscriber हैं उनके पॉइंटों पे। तो मैं आपको बता दूं, हमारे पास एक जो comment आया है वो comment इस तरीके से आया है कि यूएलवी फॉगर या फिर जो है ओटी फॉगर, किसका इस्तेमाल जो है वो हॉस्पिटल इंडस्ट्री में होता है। तो मैं बता दूं, प्रश्न तो बहुत अच्छा है और आपको साथ में ये भी बता देता हूं कि जो ओटी फॉगर होता है और जो नॉर्मल यूएलवी फॉगर होता है, उनके काम करने की प्रक्रिया लगभग सेम होती है। दोनों एक ही तरीके के प्रोडक्ट हैं। उनकी मैन्युफैक्चरिंग में थोड़ा सा अंतर होता है। आप समझ लीजिए क्या अंतर होता है। जो ओटी ओटी फॉगर जो होता है वो स्टेनलेस स्टील से बना होता है और स्टील भी वो जो रिकमेंडेड होती है मेडिकल अप्रूव्ड होती है, यानी कि मेडिकल इंडस्ट्री में जो भी इक्विपमेंट आते हैं वो इक्विपमेंट कुछ स्पेशल गाइडलाइन से बनाए जाते हैं। उनकी जो मेटल्स उसमें इस्तेमाल होती है उस मेटल की कैटेगरी डिफरेंट होती है। तो वो फोगर जो हैं उस स्टैंडर्ड उस क्वालिटी पे बने होते हैं, जबकि जो नॉर्मल फोगर हैं वो प्लास्टिक बॉडी में भी बने हो सकते हैं। तो ओटी फोगर जो है अधिकतर हॉस्पिटल्स में ऑलरेडी जो है उनका पार्ट है, उनके पास होता है। आपको केमिकल वहाँ ले जा कर के इस्तेमाल करना होता है। यूएलवी फॉगर, यूएलवी फॉगर जो नॉर्मली आप इस्तेमाल करते हैं वो होता है अल्ट्रा लो वॉल्यूम। यूएलवी का मतलब जो है अल्ट्रा लो वॉल्यूम है, यानी कि जो आपने केमिकल्स डाला है उसको इतने नैनो पार्टिकल्स में वो तोड़ करके आपको बाहर निकाल करके देता है कि जो बहुत आसानी से आप उसको देख भी नहीं पाते।
जब आप नैनो फोगर से फोगिंग करते हैं तो जो दीवार पे लेयर बनती है बहुत महीन बनती है, उसको स्वैप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसको ड्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो ऑलरेडी एक जो है बहुत ही थिन लेयर के रूप में जैसे कि नमी आ जाती है उस तरीके से बनती चली जाती है। दूसरा जो है, आपको जब उसका इस्तेमाल करते हैं, ऐसा नहीं कि आपको एक ही जगह आप उसको टारगेट करके चलाएंगे तो वहाँ वो नैनो पार्टिकल इकट्ठा होकर के बहना शुरू नहीं होंगे। अपवाद हर चीज़ का होता है, लेकिन ये चीज़ मैंने इसलिए कही क्योंकि कुछ बुद्धिजीवी हो सकता है कि एक्सपेरिमेंट करके वीडियो के अगेंस्ट में ये बताने की कोशिश करें कि देखिए साहब, आपने बताया था कि वो तो बहुत पतली सी लेयर बनती है और दीवार पे कुछ दिखता भी नहीं है, तो अभी हमने जो है ये इसको करके दिखाया और ये बहना शुरू हो गया। एक ही टारगेट पे आप बार बार प्रहार करेंगे, रस्सी को भी पत्थर पे घिसेंगे तो वहाँ भी निशान बन जाता है। कवि ने कहा है कि करत करत अभ्यास के जड़मती होए सुजान, यानी कि जो है अभ्यास करने से सारी चीज़ें होती हैं और पत्थर पे यदि रस्सी को घिसा जाए तो वहाँ भी निशान बन जाता है। तो एक ही जगह फोकस करके आप यूएलवी को भी चलाएंगे तो वहाँ भी जो है आपका जो केमिकल्स है उसके लाइनें या उसके इम्पैक्ट जो है देखने को मिल सकते हैं। लेकिन आपको ऐसा प्रयोग नहीं करना है, आपको जो है सामान्य तरीके से उसको स्प्रेड करते हुए जो है वहाँ अपने ट्रीटमेंट को कंप्लीट करना है। दूसरा जो यूएलवी फोगर का इस्तेमाल होता है या ओटी फोगर का इस्तेमाल होता है वो इसलिए होता है कि जो बहुत ही कीमती कोई पेंटिंग है, कोई दीवार पे वॉलपेपर लगा हुआ है या फिर कोई और चीज़ लगी हुई है, आपके कपड़े कर्टेन लगे हुए हैं, उन सब चीज़ों पे जो है कलर इम्पैक्ट ना आए, वो बहुत ज़्यादा मात्रा में गीले ना हो, उन पे जो है दाग धब्बे ना लगें, वो ख़राब ना हो। एक रीज़न ये हो गया। दूसरा रीज़न जो है वो ये होता है कि जब लेयर बहुत पतली होती है तो वो डिस्टर्बेंस कम होता है और आप उसको जो है वहाँ ड्राई करने के लिए जो है आपको समय की कम आवश्यकता पड़ती है और तुरंत ही आप उसको ऑपरेट कर पाते हैं। तीसरा, अब चलते हैं हॉस्पिटल की तरफ, जहाँ जो है आपने ओटी फोगर का इस्तेमाल करना होता है। ओटी फोगर से जब आप फोगिंग करते हैं तो वहाँ जो इक्विपमेंट, जो वहाँ पे जो नेसेसरी चीज़ें हैं जो रखी हुई हैं, वो इतने जो है वो महीन तरीके से होती हैं और उनके बैक्टीरिया को जो है वो वहाँ इस तरीके से किल कर दिया जाता है वो फोगर के द्वारा कि वो एयर में ही बहुत सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। यानी कि जो बैक्टीरिया है, जो इन्फेस्टेशन है, वो आपका जो वहाँ एयर है, वो एयर जो कंटेमिनेट हुई है, उस एयर को ही आपने एक तरीके से ट्रीट कर दिया। साथ में जो है जो वहाँ रखे हुए इक्विपमेंट्स हैं, टेबल है, क्लॉथ्स है, दीवारें हैं, डोर्स हैं, उन सबको जो है आपने नैनो पार्टिकल्स से जो है एक लेयर बना करके उसको भी क्लीन कर दिया। तो इस तरीके से जो है प्रयोग होता है। तो मैं आपको यहाँ ये क्लियर करना चाहूँगा कि हॉस्पिटल में ओटी फोगर का इस्तेमाल करें और नॉर्मली जो आप करते हैं वहाँ यूएलबी कोई भी एक अच्छा फोगर ले लें। फोगर लेने के लिए भी आपको जो है आर एन डी करनी होगी और कई साइटों पे जाना होगा। ये ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी दोनों तरीके से मिलते हैं। इलेक्ट्रिकली यूज़ भी आते हैं, इलेक्ट्रिक वाले अच्छे होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है और काम भी बढ़िया करते हैं। अब बात आती है कि केमिकल्स, केमिकल्स के लिए भी जो है हमें कई कमेंट्स आए हैं और उन्होंने पूछा है कि क्या हम जो है वो केमिकल यूज़ करें और किस तरीके से करें। तो केमिकल्स तो आपको जो है केमिस्ट से ही पता करने होंगे, जहाँ से आप एग्रीकल्चर केमिकल्स परचेज करते हैं वहीं आपको जो है पेस्ट कंट्रोल के लिए भी केमिकल मिलेंगे और वहीं से आपको पता लगेगा कि कौन सा केमिकल जो है लेटेस्ट आया हुआ है और किस कंट्रोल के लिए आप उसको जो है फोग कर सकते हैं। ये निश्चित है कि हर एक केमिकल जो है वो फोगर में डाल करके आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। फोगिंग करने के लिए आपको जो केमिकल आते हैं वो अलग से आते हैं, तो उनको आप ध्यान में रख करके वो प्रोडक्ट उसके लिए अलग से आप परचेज करेंगे। अब बात आती है कि जो सॉल्यूशंस तैयार करना है, क्या उसको जो है डीजल या पेट्रोल या फिर पानी में मिला करके करना है। तो ये इंस्ट्रक्शन भी दवाई के ऊपर लिखा होता है कि ये डिसोल्व किसमें होगा, इसकी सॉल्वेंसी जो है वो किस प्रोडक्ट के साथ में होगी। तो अलग-अलग केमिकल्स जो हैं वो अलग-अलग नेचर के होते हैं, उसी हिसाब से आपको प्रोडक्ट को चुनना है और उसी हिसाब से उसमें मिलाने वाले सॉल्यूशंस को चुनना है कि आपको पानी में मिलाना है कि डीजल में मिलाना है। ये चीज़ जो है वो उस प्रोडक्ट के ऊपर में मेंशन की होती है। तो उसके जो इंस्ट्रक्शन है, चेतावनी है, उसको आप बड़े ध्यान से एक बार पढ़ लीजिए, आपको समस्या का समाधान हो जाएगा। अब तीसरा पॉइंट जो एक पूछा है subscriber ने, तीसरा सवाल, सवाल ये है कि जो सैनिटाइज़र है वो लिक्विड अवस्था में उनके पास है, तो उसको किस चीज़ में मिला करके आपको सैनिटाइज़ करना होगा। देखिए, जो नॉर्मल सैनिटाइज़र हैं उसको आप नैनो फोगर में ना डालें, क्योंकि उसके ऊपर कहीं भी कोई ऐसा इंस्ट्रक्शन नहीं लिखा हुआ है कि इसको जो है नैनो फोगर में डाल करके और इसको चलाया जा सकता है।
एक बार जो है केमिस्ट से सलाह ले लें कि क्या उसके पास कोई इस तरीके का केमिकल अवेलेबल है, कोई सैनिटाइज़र अवेलेबल है जिसको इसमें डाल करके चलाया जा सकता है। अभी तक की मेरी जो सुनने में आया है कि डाइवर्से कंपनी ने इस तरीके का सैनिटाइज़र निकाला है जिसको आप नैनो फोगर में डाल करके, यूएलवी फोगर में डाल करके या ओटी फोगर में डाल करके उसको जो है फोग बना करके नैनो पार्टिकल्स के रूप में कर सकते हैं। तो उससे आप पूछ सकते हैं कि डाइवर्से कंपनी का जो है कोई प्रोडक्ट आपके पास है क्या, या उसका अल्टरनेट कोई है। ज़रूरी नहीं है कि आप डाइवर्से को ही यूज़ करें, डाइवर्से के समकक्ष भी कुछ कंपनियां होंगी जो इस प्रोडक्ट को सेम मार्केट में देती होंगी। टेक्निकल सेम होता है, कई बार ट्रेड नेम जो है वो अलग हो सकता है, तो आपको टेक्निकली जो है वो देख करके लेना होगा कि चीप एंड बेस्ट कौन सा पड़ता है और रिजल्ट कैसे देता है। तो यहाँ से आपको इस समस्या का भी समाधान हो जाएगा। बाकी जैसे जैसे हमारे पास कमेंट्स आप लोगों के आते रहेंगे उसी आधार पे हम लोग समाधान करते रहेंगे और आपसे उम्मीद है कि आप आगे भी जो है हमारी वीडियो में ऐसे ही प्यार बरसाते रहेंगे, इसको लाइक और शेयर करते रहेंगे। जो भाई नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें ताकि हम लोग जो नई नई वीडियो आपके लिए लेके आते हैं वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। धन्यवाद।